हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है, कुछ प्राकृतिक घटनाएँ। कुछ प्राकृतिक घटनाएँ जो है काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर है कक्षा आठवीं विज्ञान के अंतर्गत। इसमें जो आज हम करेंगे एमसीक्यू, जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसमें हम हर एक एमसीक्यू को समझेंगे, उसको एनालाइज करेंगे और आपके समक्ष रखेंगे। और ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण रहेगा और जो बच्चे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये महत्वपूर्ण रहेगा। और देखा जाए तो हमारा यहाँ क्वेश्चन जो आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर जो हम चैप्टर कर रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण है, कुछ प्राकृतिक घटनाएँ। तो देखा जाए तो कुछ प्राकृतिक घटनाएँ जो हैं ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा कक्षा आठवीं के छात्रों के लिए। और यहाँ पर जो Tripan study centre आपके समक्ष लाया है वो एमसीक्यू है। और इस एमसीक्यू की एक खास विशेषता है कि ये सारे एमसीक्यू जो है आपको टेक्स्ट बुक्स से लिए गए हैं और एग्ज़ाम में हमेशा टेक्स्ट बुक्स को ही बेस बनाया जाता है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखा जाए अगर हम क्वेश्चनों को एनालाइज करें तो यहाँ क्वेश्चन आता है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है, पृथ्वी के सतह पर उत्पन्न तरंगों को क्या कहा जाता है? पृथ्वी पर जो तरंग उत्पन्न होती है उसको हम क्या कहते हैं? क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। The wave produced on the earth surface is called. You know that question is very interesting and directly here. The wave produced on the earth's surface is called. ये भूकंपी लहर कहते हैं, बी अनुदैर्ध्य तरंग कहते हैं, सी सूक्ष्म तरंग कहते हैं या डी रेडियो तरंग कहते हैं। क्वेश्चन काफी दिलचस्प है। पृथ्वी के सतह पर उत्पन्न तरंगों को हम हमेशा जो है भूकंपीय लहर कहते हैं। हम उसे अनुदैर्ध्य तरंगे नहीं कह सकते, सूक्ष्म तरंगे भी कहना सही नहीं होगा और रेडियो तरंग कहना तो बिल्कुल ही गलत होगा। पृथ्वी की सतह पर जो तरंगें उत्पन्न होती है जिसके कारण भूकंप आती है तो भूकंपीय लहर होता है। यानी देखा जाए तो इसका ऑप्शन जो है ए ऑप्शन आपका सही है। ए ऑप्शन के साथ आप जा सकती हो कि पृथ्वी की सतह पर उत्पन्न तरंगों को हम भूकंपीय लहर कहते हैं, भूकंपीय तरंग कहते हैं। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ गया है। क्वेश्चन है, भूकंप की शक्ति को मापने पर परिणाम के रूप में व्यक्त किया जाता है। भूकंप की शक्ति को मापने पर परिणामों के रूप में हम किसको व्यक्त करते हैं? The power on earthquake is expressed as a term of magnitude on the scale of is called. Question is very clear. The power on earthquake is expressed in the term of magnitude on the scale is called. A Richter scale कहते हैं, Richter scale, B quake scale, C Richter scale या डी पृथ्वी स्केल। आपने देखा होगा कई बार जो भूकंप के झटके आते हैं, ये हमारे एक प्राकृतिक आपदा है, इसे बचना संभव नहीं है। लेकिन हमारे पास ऐसे कोई बहुत से इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम इसके बारे में, परिणामों के बारे में व्यक्त कर सकते हैं कि इसका परिणाम कितना रूप से देखने को मिला है। आपने देखा होगा टीवीओ पर न्यूज़ चलता है और कहते हैं कि इतना रिएक्टर्स स्केल के जो भूकंप के झटके महसूस किए गए, यानी कभी छः रिएक्टर स्केल के भूकंप आए थे, कभी चार के आए थे, कभी दस के आए थे। दस में तो पूरा तबाह हो जाता है, सात से ही तबाही का जो है नज़ारा देखने को बन जाता है। और कई जगह घटना ऐसी घटी है। देखा जाए तो गुजरात में भुज में जो है 2001 में 26 जनवरी को जो भूकंप आई थी, पूरे भारत को हिला के रख दिया था। और काठमांडू में जो भूकंप आए थे तो उसका से आप परिचित तो होगी ही होगी। भूकंप के झटके जो होते हैं बहुत ही खतरनाक होते हैं। तो भूकंप की शक्ति को मापने का परिणाम जो होती है हम रिएक्टर स्केल के रूप में व्यक्त करते हैं, यानी रिचर्स स्केल, हिंदी में कहेंगे रिएक्टर स्केल। सी ऑप्शन आपका सही है, अधिक नहीं घुमाना है, सी ऑप्शन के साथ आपको जाना है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है, क्वेश्चन है भूकंप मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? भूकंप मापने के लिए हम किस तरह का इंस्ट्रूमेंट का उपयोग करते हैं? Which instrument is use to be measuring of earthquake? You know that question is interesting. Which instrument is use to be measuring of earthquake? Option है Richter scale, B seismograph, सी पॉलीग्राफ, डी में से कोई नहीं। क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है कि भूकंप मापने के लिए हम किस उपकरण का उपयोग करते हैं। देखा जाए तो रिएक्टर स्केल जो होती है वो भूकंप के जो है परिणाम को नापता है। भूकंप के परिणाम, परिणाम का अर्थ होता है कि कितने स्केल पे जो है भूकंप के झटके आए हैं। ठीक है, ये एक रिएक्टर स्केल है, ना कि भूकंप मापने के उपकरण है। कई बच्चे ये सोच रहे होंगे कि रिएक्टर स्केल को सही जाएगा, लेकिन मैं आपको बता दूँ रिएक्टर स्केल जो है इसका मापक है, यंत्र है, मापक है, परिणाम है। जैसे आप ऐसा यूनिट लिखते हो वैसा ही रिएक्टर स्केल जो है एक तरह का ऐसा यूनिट के रूप में देखा जा सकता है, ना कि मापने वाला उपकरण है। देखा जाए अगली अगली बात कह रही है सीमोग्राफ। तो सीमोग्राफ एक ऐसा उपकरण है जिसको भूकंप मापने के लिए उपयोग किया जाता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। पॉलीग्राफ जो होती है, पॉली करते हैं हम, वो अलग प्रोसेसिंग के लिए जाना जाता है। तो इसका मतलब यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही है। भूकंप मापने के लिए हम जिस उपकरण का उपयोग करते हैं उसे हम सीमोग्राफ कहते हैं, और सीमोग्राफ के अंतर्गत हमें रिएक्टर स्केल का इंफॉर्मेशन मिलती है। तो इसका मतलब बी ऑप्शन आपका सही है, बी ऑप्शन के साथ जा सकते हो और अगला क्वेश्चन को भी देख सकते हो। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है, क्वेश्चन है कौन सी प्राकृतिक घटना नहीं है। देखिए आपके समक्ष कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से बताना है कि कौन सी जो घटना है प्राकृतिक नहीं है। Which is a not a natural phenomenon, which is not a natural phenomena है ए भूकंप, बी चक्रवात, सी बिजली, डी अर्थिंग। क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण और आंसर बहुत आसान है। देखिए भूकंप की बात करें तो भूकंप जो है एक प्राकृतिक आपदा है। ठीक है, हमसे पूछा है कि प्राकृतिक आपदा कौन नहीं है, तो भूकंप तो सबसे बड़ी प्राकृतिक आपदा है, इसे बचना संभव नहीं है। बी ऑप्शन की बात करें हम चक्रवात, तो चक्रवात भी एक ऐसा प्राकृतिक घटना है जो काफ़ी जो है तहस नहस कर देता है। इवन देखा जाए बिजली, जो आसमान से बिजली गिरती है धरती पे तो बहुत ही नुकसान करती है और यह किसी इंसान के बस में नहीं है। तो ये भी जो एक प्राकृतिक घटना है। तो देखा जाए तो ए बी सी सारे के सारे प्राकृतिक घटना है। डी करता है, कहता है अर्थिंग। देखिए दोस्तों अर्थिंग जो है एक प्राकृतिक घटना नहीं है, क्योंकि अर्थिंग जो है हम अपने घरों को बचाने के लिए या बड़े-बड़े जो है बिल्डिंगों को बचाने के लिए ऊपर जो है हम रॉड लगाते हैं और उसका तार जो है धरती से अटैच कर देते हैं, तो उसे हम अर्थिंग कहते हैं। तो अर्थिंग जो है एक प्राकृतिक घटना नहीं है, ये एक मानव निर्मित उपकरण है जो बिजली से बचाने के लिए उपयोग किया जाता है।
तो इसका मतलब आप डी ऑप्शन के साथ जा सकते हो। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन के अंतर्गत सही है, डी ऑप्शन। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है, क्वेश्चन है एम्बर एक है। देखिए एम्बर क्या होती है, क्वेश्चन पहली बार आप सुन रहे होगे कि एम्बर क्या है। तभी कहते हैं ना, जब तक बच्चे किताबों को न पढ़े न समझे उनको कुछ समझ नहीं आती है। और एट्थ क्लास के बच्चे भी किताबों को नहीं समझते हैं। लेकिन आपके लिए यहाँ पर एक फ़ायदे की बात Tripan study centre ने किया है कि सारे क्वेश्चनों को जो है एमसीक्यू के तौर पे बनाया है, जो पूरे ही बुक के जो है निचोड़ है। जो बच्चे ये सारे एमसीक्यू कर लेते हैं, समझिए उसको पूरे बुक के बारे में नॉलेज हो गया। तो क्वेश्चन एम्बर एक है, यानी एम्बर इज अ, क्या धातु को एम्बर कहते हैं, या बी रबर को कहते हैं, या सी रोल को कहते हैं, या डी चीनी को कहते हैं। क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि एम्बर एक है। देखिए एम्बर एक धातु नहीं है, और एम्बर एक रबड़ भी नहीं है, और एम्बर एक चीनी भी नहीं है, तो एम्बर एक रोल है। तो एम्बर एक क्या है, रोल है। तो सी ऑप्शन के साथ जा सकते हो, एम्बर इज रिसाइन यानी रोल, रिसाइन रोल, सी ऑप्शन आपका सही है, चल सकते हो। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है, क्वेश्चन है जब दो शरीर एक दूसरे को रगड़ते हैं तो प्राप्त हो जाती है, किस बात को प्राप्त करते हैं? जब दो शरीर एक दूसरे को रगड़ते हैं या कोई दो वस्तुओं को आपस में रगड़िएगा तो वो क्या प्राप्त करेगा? तो क्वेश्चन है यह, when the two bodies are rubbed, rubbed against each other and they acquire, when the two bodies are rubbed against each other and they acquire, option यहाँ बताता है ये सामान्य और सामान्य शुल्क, बी कहेगा सामान्य और असामान्य शुल्क, सी कहेगा असामान्य और सामान्य आरोप, डी कहेगा असामान्य और असामान्य आरोप। देखिए क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर जो आरोप और शुल्क दिए गए हैं वो चार्जेस के लिए वर्ड यूज़ किए गए हैं, यानी शुल्क आरोप जो है चार्जेस के लिए है। तो देखा जाए तो ऑप्शन काफ़ी महत्वपूर्ण है। ऑप्शन होगा यहाँ पर बी सही जाएगा कि सामान्य और असामान्य charge, equal and unlike charges. जब दो शरीर को एक दूसरे से रगड़ते हैं तो हम, हमें प्राप्त होती है सामान्य और असामान्य चार्ज, यानी इक्वल एंड अनइक्वल चार्जेस। तो बी ऑप्शन आपका सही है, बी ऑप्शन के साथ आप जा सकते हो। देखिए दोस्तों, हिंदी के शब्द जो होते हैं बड़े ही उलझे हुए होते हैं और इंग्लिश के शब्द जो होते हैं काफ़ी आसान होते हैं और इंग्लिश से बहुत आसानी से आप समझ सकते हो। हिंदी समझना थोड़ा दुष्कम कर-, कार्य होता है। इसलिए Tripan study centre ने हिंदी, इंग्लिश दोनों ही माध्यम में यह क्वेश्चन समझाने की कोशिश किया जाता है, तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। तो चलिए देखते हैं आपके लिए अब अगला क्वेश्चन क्या महत्वपूर्णता लाता है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है, कांच की छड़ को रेशम से रगड़ने पर प्राप्त आवेश को डैश कहा जाता है। कांच की छड़ को अगर रेशम से आप रगड़ रगड़ते हो तो हमें कौन सा आवेश जो है प्राप्त होगा। It is a convention to be called the charge acquired by the glass rod when it is rubbed with the silk as. Question is very interesting. It is a convention to be called the charge required by a glass rod when it is rubbed with the silk as. Option यहाँ पर है नकारात्मक चार्ज हमें प्राप्त होगी, बी कह रहा है सकारात्मक चार्ज प्राप्त होगी, डी कह रहा है तटस्थ, तटस्थ का मतलब होता है न्यूट्रल, और डी कह रहा है इसमें से कोई नहीं हो सकता। क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है और ज़रूरी भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। कांच के छड़ को और रेशम से रगड़ने पर हमेशा हमें जो है सकारात्मक यानी पॉजिटिव चार्ज प्राप्त होगी। सकारात्मक का है बी ऑप्शन, तो आप बी ऑप्शन से जा सकते हो कि कांच की छड़ को रेशम से रगड़ेंगे तो हमें पॉजिटिव चार्ज यानी सकारात्मक चार्ज जो है प्राप्त होगा। बी ऑप्शन आपका सही है, बी ऑप्शन के साथ आप जा सकते हो। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आया है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन है 26 जनवरी 2001 को, 26 जनवरी 2001 को भारत को किस भाग में एक बहुत बड़ा भूकंप आया था? देखिए क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये घटना बहुत ही विचित्र था। 26 जनवरी 2001 को भारत में एक बहुत बड़ा भूकंप का जो है त्राहिदा सहना पड़ा था। तो वो राज्य कौन सा है जहां पर 26 जनवरी 2001 को भयंकर भूकंप आई थी? तो क्वेश्चन है, a major earthquake occurring on 26 January 2001 in which part of India? Which part of India there is a earthquake here? The major earthquake. Option है उरी कश्मीर में आया था भूकंप, मुंबई महाराष्ट्र में, गुवाहाटी असम में और भुज गुजरात में। तो देखा जाए तो आपको मैं बता दूं कि गुजरात एक ऐसा जगह है जहां पर आए दिन भूकंप के झटके महसूस होते रहते हैं और ये कभी-कभी भयंकर रूप धारण कर लेता है। तो 26 जनवरी जो है एक को भुज में जो है भूकंप आई थी, यानी गुजरात में, और देखा जाए तो पूरे गुजरात के भुज को जो है बिल्कुल ही तहस नहस हो गया था और बहुत से लोगों को जो है अपनी जान तक गंवानी पड़ गई। कहते हैं ये भूकंप इतनी तगड़ी थी और इसका रिएक्टर स्केल बहुत अधिक था और यहाँ पर एक जीव जंतु भी नहीं बचा, जो बचे वो सब मलबे के नीचे से बचाए गए। और ये भारत सरकार के लिए बहुत बड़ी समस्या का समय काल था कि 26 जनवरी जिस दिन हम गणतंत्र दिवस की जो है परेड की देख रहे थे, उसी समय ये भूकंप आई थी। और इस भूकंप ने सुबह सुबह ही पूरे भारत को दहला के रख दिया। और भुज में आए दिन भूकंप तो आते ही रहते हैं, लेकिन यह भूकंप बहुत तगड़ी थी। छब्बीस जनवरी दो हज़ार एक को भारत में सबसे बड़ा भूकंप आया था, वो भुज में आया था, गुजरात। तो इस क्वेश्चन के साथ जा सकते हो, काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन थी और ये एग्जाम पॉइंट से भी काफ़ी महत्वपूर्ण थी। अगर आपको ये क्वेश्चन सब समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है और चाहते हो कि और भी वीडियो आपको इसी प्रकार प्राप्त होता रहे, तो जनरल सी बात है दोस्तों, इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि शेयर ही दूसरे बच्चों का केयर बन सकता है। और आपको मैं बता दूं कि Tripan study centre ने साइंस के जो सिलेबस है सेकेंड पार्ट का, वो सारे कवर कर चुका है। सारे वीडियो आपको बहुत ही आसानी से प्लेलिस्ट पे मिल जाएगा। तो ये आपके लिए इसलिए किया गया क्योंकि आपने Tripan study centre की मदद किया है और मदद करने का एक ही रूप होता है, दूसरे बच्चे तक इस वीडियो को पहुंचाना है। जितना हो सके इस वीडियो को पहुंचाइए, दूसरे बच्चे तक जितना ये वीडियो पहुंचेगा Tripan study centre आपके लिए इतना अग्रसर होगा। और आने वाला समय में एसएसटी, इंग्लिश, मैथ सबका एमसीक्यू यहाँ पर आपको नज़र भी आएगा। तो आप इसको शेयर कीजिए, आपके लिए वीडियो सारे यहाँ पर शेयर की जाएगी। तो ये बहुत ही काफ़ी महत्वपूर्ण आपके लिए बन जाता है। और करना कुछ नहीं होता है, यूट्यूब से लिंक को कॉपी करना है, व्हाट्सएप स्टेटस पर लगा देना है। जो बच्चे आपके कॉन्टैक्ट में होंगे वो वीडियो जरूर देखेंगे, क्योंकि उनके लिए महत्वपूर्ण है और नए सिलेबस पे आधारित है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। और पूरे किताब का निचोड़ है, तो ये और भी महत्वपूर्ण बन जाता है। देखा जाए तो पहली बार अगर मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है और चाहते हो कि और भी वीडियो आपको इस तरह प्राप्त होता रहे, तो महत्वपूर्ण ये है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि सब्सक्राइब कीजिएगा तभी जो है अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। और आपको तो पता ही होगा कि Tripan study centre अब छठवीं क्लास से लेकर एमए क्लास के बच्चों के लिए महत्वपूर्ण चैनल बन गया, बन गया है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण आपके लिए बनता है कि जैसा आपका होगा समय काल वैसा आपके लिए चैनल बन जाएगा। तो ये महत्वपूर्ण है, इसे सोचिए नहीं, विचार न कीजिए, अभी Tripan study centre को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिए।